आपको आपका यूट्यूब चैनल दीपक लेक्चरर में। तो आज की इस वीडियो में क्लास ट्वेल्व फिजिक्स का चैप्टर नंबर टेन जो आपका है wavesoptics यानी तरंग प्रकाशकी, इसका हम लोग वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखने वाले हैं, जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है इस वीडियो से। तो अगर आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो आपका wavesoptics का सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर हो जाएगा, जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ से आपके बोर्ड एग्जाम में दो से तीन नंबर का क्वेश्चन हर वर्ष पूछा जाता है, तो आप लोग इसको अच्छे से कवर कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को दबा लीजिएगा, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और आपका बोर्ड एग्जाम का तैयारी बेहतर तरीके से हो सके। तो यहाँ पे हम लोग शुरू करते हैं अपना वीडियो को। तो यहाँ पे देखिएगा फर्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या है, प्रकाश के कणिका सिद्धांत के प्रतिपादक थे, यानी प्रकाश के जो कणिका सिद्धांत है उसके प्रतिपादक कौन थे, यानी प्रकाश के कणिका सिद्धांत का नियम किसने दिया। तो यहाँ पे प्रकाश के कणिका सिद्धांत न्यूटन नामक वैज्ञानिक द्वारा दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। यहाँ पे बहुत सारे लोग हाइगेंस लगाते हैं, लेकिन नहीं, प्रकाश के जो आपका कणिका सिद्धांत था वह न्यूटन नामक वैज्ञानिक द्वारा दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो यहाँ पे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है second number, second number question important question है जो आपका कह रहा है न्यूटन के अनुसार प्रकाश का वेग। तो न्यूटन के अनुसार प्रकाश का वेग क्या होता है, तो न्यूटन नामक वैज्ञानिक ने बताया था कि जो प्रकाश का वेग है वह वायु की अपेक्षा जल में अधिक होता है। क्या होता है, वायु की अपेक्षा जल में अधिक होता है। जो बाद में पता चला कि नहीं, वायु में प्रकाश की चाल अधिक होता है, जल में कम होता है। तो बहुत सारे वैज्ञानिक आए, उसके बाद न्यूटन का यह नियम गलत हो गया, यानी गलत साबित हो गया। लेकिन न्यूटन नामक वैज्ञानिक ने क्या बताया था कि जल में प्रकाश की चाल अधिक होता है वायु से, लेकिन बाद में यह गलत साबित हुआ था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपका थ्री नंबर, प्रकाश किस प्रकार के कंपनों से बनता है, यानी जो प्रकाश जो आपका तरंग है वह किस प्रकार के कंपनों से बनता है। तो प्रकाश आपका इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के कंपनों से बनता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, तो आप लोग याद रखिएगा कि जो आपका प्रकाश है वह किससे बनता है, तो आपका इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के आपका कंपन से बनता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर आपका फाइव का, तो आप लोग याद रखिएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए फोर नंबर, प्रकाश के तरंग गति सिद्धांत के अनुसार प्रकाश के वर्ण निर्णायक हैं। यहाँ पे कहने का मतलब है कि जो आपका प्रकाश के तरंग गति सिद्धांत है उसके अनुसार प्रकाश के वर्ण निर्णायक है, यानी किस चीज पर डिपेंड करता है कि प्रकाश कैसा होगा, लाल होगा, हरा होगा, पीला होगा, बैंगनी होगा, गुलाबी होगा, वह किस पर डिपेंड करता है? तो वह प्रकाश की आपका फ्रीक्वेंसी पर, आवृत्ति पर डिपेंड करता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका डी करेक्ट है, यानी आपका सी करेक्ट है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो प्रकाश का जो वेग है वह किस पर डिपेंड करता है? तो प्रकाश की फ्रीक्वेंसी पर, आवृत्ति पर निर्भर करता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फाइव नंबर, हाइगेंस के अनुसार प्रकाश की तरंग होती है। तो हाइगेंस के अनुसार जो प्रकाश की तरंग है वह कैसी होती है? तो वह आपका मैकेनिकल और आपका लॉन्गिट्यूडनल होता है, ऑप्शन नंबर ए में, यानी यांत्रिक और अनुदैर्ध्य होता है। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, तो आप लोग इसको अच्छे से याद रखिएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है सिक्स नंबर, द्वितीय तरंगिकाओं की अवधारणा दी थी। तो द्वितीय तरंगिकाओं की अवधारणा किसने दिया था? तो हाइगेंस नामक वैज्ञानिक ने द्वितीय तरंगिकाओं की अवधारणा दिया था। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग इसको याद रखिएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए सेवन नंबर, डैश डैश तथा डैश डैश ने प्रयोग द्वारा सिद्ध किया कि प्रकाश तरंग अनुप्रस्थ होता है, यानी ट्रांसवर्स होता है। तो किसने सिद्ध किया था? तो यंग तथा फ्रेस्नेल नामक वैज्ञानिक ने यह सिद्ध किया कि जो आपका प्रकाश की जो तरंगें होती है वह कैसी होती है, तो वह आपका ट्रांसवर्स होता है, यानी आपका अनुप्रस्थ होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका डी करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, वीवीआई क्वेश्चन है। देखते हैं अगला क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए एट नंबर। एट नंबर क्या है? प्रयोगशाला में सर्वप्रथम विद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न करने वाला वैज्ञानिक था, यानी आपका लैब में सबसे पहले इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव किसने उत्पन्न किया था? तो सबसे पहले मैक्सवेल नामक वैज्ञानिक ने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव यहाँ पे आपका लैब में उत्पन्न किया था। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका डी करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं नाइन्थ नंबर, गणितीय सूत्रों की सहायता से किसने सर्वप्रथम स्थापित किया कि प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंग है? यानी गणितीय सूत्रों की सहायता से किसने स्थापित किया कि जो आपका प्रकाश है वह क्या है, विद्युत चुंबकीय तरंग है। तो यह जो आपका था वह हर्ट्स नामक वैज्ञानिक ने आपका किया था। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, तो आप लोग इसको याद रखिएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है टेन नंबर, प्रकाश को फोटोन मानकर निम्न में किस घटना की व्याख्या की जा सकती है? यानी प्रकाश को अगर हम लोग फोटोन माने तो हम लोग किस घटना की व्याख्या कर सकते हैं? तो हम लोग यहाँ पे रमन इफेक्ट यानी रमन प्रभाव की व्याख्या कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका ए करेक्ट है। यानी प्रकाश को फोटोन मानकर हम लोग रमन इफेक्ट को हम लोग व्याख्या कर सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इलेवेंथ नंबर, प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज की। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज सबसे पहले हर्ट्स नामक वैज्ञानिक ने किया था। किसने? हर्ट्स नामक वैज्ञानिक ने। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे ट्वेल्व नंबर, तरंगों के व्यतिकरण की घटना में। तो तरंगों की जब व्यतिकरण होता है तो उसमें ऊर्जा का ना तो क्षय होता है और ना ही ऊर्जा का हानि होता है, केवल ऊर्जा एक रूप से दूसरे रूप में क्या होता है, परिवर्तित होता है, पुनः वितरण होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नहीं तो यहाँ पे एनर्जी कंजर्वेशन जो ला है उसका क्या हो जाता है, उल्लंघन हो जाता। इसलिए ऊर्जा नहीं जीवित, यानी ऊर्जा को ना हम लोग क्षय कर सकते हैं, ना ही ऊर्जा को बना सकते हैं, बल्कि ऊर्जा एक रूप से दूसरे रूप में क्या होता है, हमेशा इंटरचेंज होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, तो आप लोग इसको याद रखिएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टीन, व्यतिकरण की घटना हो सकती है। तो जो आपका इंटरफेरेंस की जो घटना है वह सभी प्रकार के तरंगों में, चाहे वह अनुप्रस्थ हो, अनुदैर्ध्य हो, यानी लॉन्गिट्यूडनल हो, ट्रांसवर्स हो, सभी प्रकार की तरंगों में व्यतिकरण की घटना संभव है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। तो आप लोगों को यहाँ पे याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है फोर्टीन, दो स्रोतों को कला संबंध तब कहा जाता है जब, यानी हम लोग दो स्रोतों को कला संबंध कब कहते हैं, जब उसका जो कलांतर है, उसका जो फेज डिफरेंस है वह कांस्टेंट हो, नियत हो, तो उसे हम लोग कला संबंध कहते हैं। यानी उसके कलांतर क्या हो, नियत हो, यानी आपका क्या हो, आपका कांस्टेंट हो, तब हम लोग उसको क्या कहते हैं, उसको हम लोग कला संबंध कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, द्विप्रिज्म के कोण को बढ़ाने से फ्रिंज की चौड़ाई पर क्या असर होता है। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि द्विप्रिज्म के कोण को बढ़ाने से फ्रिंज की चौड़ाई घट जाती है। क्या होती है, घट जाती है। तो यहाँ पे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जब आप लोग प्रिज्म की क्या करिएगा, यहाँ पे कोण को बढ़ाइएगा तो जो आपका फ्रिंज की चौड़ाई है वह कम हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं sixteen. Sixteen question important question है, दो कला संबंध स्रोत के कारण प्रकाश के व्यतिकरण में फ्रिंज की चौड़ाई होती है। तो फ्रिंज की चौड़ाई का फॉर्मूला क्या होता है, आप लोग बताइए। तो फ्रिंज की चौड़ाई W बराबर D lambda upon small D होता है। तो यहाँ पे लेमडा क्या है, तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ। तो वेवलेंथ के क्या होता है, समानुपाती होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोगों को यंग के दृक् प्रयोग में आप लोग पढ़े होंगे तो वहाँ पे से यह लिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है सेवनटीन, यंग के प्रयोग में यदि प्रकाश की वेवलेंथ दोगुनी कर दी जाए तो फ्रिंज की चौड़ाई। तो अभी आपको बताया जब वेवलेंथ को दुगना करेंगे तो उसकी चौड़ाई भी कितना हो जाएगा, दुगना हो जाएगा, क्योंकि समानुपाती होता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है एटीन, साबुन का बुलबुला सूर्य के प्रकाश में रंगीन दिखाई देता है, इसका कारण है। तो इसका कारण क्या है, प्रकाश का व्यतिकरण, यानी प्रकाश के व्यतिकरण के कारण ही क्या होता है, साबुन का जो बुलबुला होता है वह प्रकाश में रंगीन दिखाई देता है। आप लोग इसको देख सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर क्या है, जब प्रकाश की किरण एक अवरोधक के किनारे से मुड़ती हो तो यह क्रिया कहलाती है। यानी जब प्रकाश की किरण अवरोधक के किनारों से मुड़ती है तो इस क्रिया को हम लोग विवर्तन कहते हैं, डिफ्रैक्शन कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए कि जब प्रकाश की किरण एक अवरोधक से मुड़ती है तो यह क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, इस क्रिया को हम लोग विवर्तन कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है ट्वेंटी, प्रकाश के विवर्तन के लिए अवरोधक का आकार। तो प्रकाश के विवर्तन तभी संभव है जब प्रकाश की तरंग दैर्ध्य की कोटि का होना चाहिए, तभी प्रकाश क्या हो सकता है, उसका विवर्तन डिफ्रैक्शन हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए कि प्रकाश की वेवलेंथ की कोटि का होना चाहिए तभी प्रकाश का विवर्तन संभव है। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी वन। ट्वेंटी वन, तीक्ष्ण सीधे कोर से प्राप्त विवर्तन फ्रिंजे, यानी जब फ्रिंज जो आपका प्राप्त होता है, जो वह कहाँ से प्राप्त होता है, तीक्ष्ण सीधे कोर से, तो उसकी जो चौड़ाई है वह समान नहीं होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जब तीक्ष्ण सीधे कोर से विवर्तन की फ्रिंजे प्राप्त होता है तो वह उसकी जो चौड़ाई है वह अलग अलग होती है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे है ट्वेंटी टू, जिस घटना से प्रकाश तरंगों की प्रकृति की व्याख्या अनुप्रस्थ सिद्ध होती है वह है। यानी जिस घटना से प्रकाश तरंगों की प्रकृति सिद्ध होती है कि प्रकाश क्या है, ट्रांसवर्स है, तो यह घटना क्या है आपका ध्रुवण कहलाता है। क्या कहलाता है, ध्रुवण। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगा। तो आप लोग इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री क्या है, समतल ध्रुवित प्रकाश में कंपन होते हैं। तो समतल ध्रुवित प्रकाश में जो कंपन होती है वह केवल और केवल एक ही दिशा में होता है, यानी एक ही डायरेक्शन में होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, तो आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर, ध्रुवण कोण की स्पर्श जया पदार्थ के अपवर्तनांक के बराबर होता है, यह कहलाता है। तो यह क्या कहलाता है? यह बूस्टर का नियम कहलाता है। बूस्टर का नियम क्या कहता है कि ध्रुवण कोण की जो जया है वह पदार्थ के अपवर्तनांक के बराबर होता है, इक्वल होता है। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला नंबर यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी फाइव, बूस्टर का नियम है। तो बूस्टर का नियम क्या कहता है? एन बराबर टेन I P, यह क्या है? बूस्टर का नियम। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी आपका करेक्ट हो जाएगा। तो आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बूस्टर का नियम आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स। ट्वेंटी सिक्स है, निम्नलिखित में किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? तो सारे लोग जानते हैं हीरा का कितना होता है, टू पॉइंट फोर टू इसका सबसे ज़्यादा अधिक होता है अपवर्तनांक। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन, किसी बिंदु स्रोत से परिमित दूरी पर तरंगाग्र होता है। तो किसी बिंदु स्रोत से, तो बिंदु स्रोत से जो आपका तरंगाग्र होगा, वेव फ्रंट होगा, कैसा होगा? आपका गोलाकार होगा, क्योंकि बिंदु से तो गोलाकार ही होगा। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं आपका ट्वेंटी एट। ट्वेंटी एट क्या है? एक उत्तल लेंस को ऐसे द्रव में डुबाया जाता है जिसका अपवर्तनांक लेंस के पदार्थ के अपवर्तनांक के बराबर हो, तो लेंस की फोकस दूरी, तो लेंस की फोकस दूरी क्या हो जाएगी? यानी उत्तल लेंस को ऐसे द्रव में डुबाते हैं जिसका अपवर्तनांक लेंस के अपवर्तनांक के बराबर है, तो लेंस दिखाई नहीं पड़ेगा, यानी लेंस की जो फोकस दूरी है वह कितना हो जाएगा? अनंत हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा, आपके बोर्ड एग्जाम में आया हुआ है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है ट्वेंटी नाइन, मानव नेत्र का विभेदन क्षमता मिनट में होता है, तो कितना होता है? हाफ मिनट होता है। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है और यह भी क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है, सारे लोग इसको याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखते हैं अपना लास्ट क्वेश्चन थर्टी। थर्टी क्या है? उत्तल लेंस परस्पर संपर्क में रखे हैं तो संपूर्ण लेंस होगा, यानी दो लेंसों को हम लोग संपर्क में रखेंगे उत्तल लेंस को, तो वह उत्तल ही तो रहेगा, वह अवतल थोड़े हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? आपका उत्तल ही बना रहेगा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा दोस्त? ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन है। तो इसी के साथ हम लोग थर्टी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखें जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आप लोग इसका पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा डाउट होता है तो आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है, उस पर आप लोग व्हाट्सअप मैसेज करके अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए क्या करिए, अगर आपका डाउट होता है कमेंट बॉक्स में देखिए और आराम से पढ़ते रहिए। आपको बोर्ड एग्जाम का टाइम बहुत कम बचा हुआ है, तो आप लोग मन।